राम राम दोस्तों, सबसे पहले सभी सेलेक्टेड कैंडिडेट को मेरे तरफ से बहुत बहुत ढेरों ढेरों बधाई। आप लोग जो है फाइनली एलआरसी के अंतर्गत जो है एएसओ, क्लर्क, कानूनगो एवं स्पेशल सर्वे सर्वे अमीन के पद पर चयनित हो चुके हैं। आप सभी को ढेरों ढेरों बधाई। आगे चलकर इस विभाग में आप लोग अच्छे से काम कीजिए और विभाग का जो है जो भी सुख दुख दर्द है सबको आप जो है बांट लीजिए आपस में। चलिए 10,101 LRC पदों के लिए जो है फाइनल Result जारी कर दिया गया है। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है विभिन्न पोस्टों में एवं विभिन्न पोस्टों का विभिन्न कैटेगरी में क्या कट ऑफ गया है, ये सब कुछ देखने वाले हैं इस वीडियो में। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग सभी पोस्ट के सभी कैटेगरी का कट ऑफ देखेंगे एवं कितने लोग सभी पोस्ट में सिलेक्टेड हुए हैं वो सब कुछ इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। Dlrs बोलिए, LRC बोलिए, Bcece बोलिए, जो 10,101 पदों के लिए जो है Result आना था वो आ चुका है। मैंने सुबह में भी वीडियो बनाया था, वीडियो के माध्यम से बोला था कि शाम लेट शाम तक Result दे देगा। फाइनली Result दे दिया हुआ है और जो भी, जो भी अभ्यर्थी इसमें सिलेक्टेड हुए हैं सभी को बहुत बहुत बधाई। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना लेट किए हुए और देखते हैं कि कितने लोग का सिलेक्शन हुआ है सभी पोस्ट में और क्या-क्या कट ऑफ रहा है। चलिए देखिएगा ध्यान से। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार और आज का डेट है 13 March 2024 है। लिखा है राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय के अधीन विशेष सर्वेक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत मानदेय आधारित संविदा पदों पर नियोजन हेतु सीबीटी 2020 सॉरी 2023 के आधार पर परीक्षा फल से संबंधित आवश्यक सूचना है। और कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है जो कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ, कब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ, कितना दिन चला वगैरह वगैरह, कब एग्जाम हुआ, इसमें विज्ञापन संख्या लिखा हुआ, सब कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पे हम नहीं देखेंगे, चलते हैं सीधे नीचे। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ शुरुआत में जो है पद का नाम विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी का है। सबसे पहले एएसओ का Result है और इसी पीडीएफ में सभी पदों का Result दिया हुआ है, कटअप दिया हुआ है, सब कुछ दिया हुआ है। तो चलिए सबसे पहले हम नीचे चलते हैं, स्क्रॉल करते हैं। चलिए आगे है नीचे। सबसे पहले आपको बता दे चले कि कितने लोग का सिलेक्शन हुआ है किस पोस्ट में, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। देखिए, राजस्व भूमि सुधार विभाग के अंतर्गत विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी, विशेष सर्वेक्षण कानूनगो, विशेष सर्वेक्षण लिपिक, विशेष सर्वेक्षण अमीन के पद पर नियुक्ति हेतु रिक्त पदों की संख्या, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हेतु बुलाए गए अभ्यर्थियों की संख्या, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में उपस्थित अभ्यर्थियों की संख्या, प्रकाशित परीक्षाफल में अभ्यर्थियों की संख्या, number of shortfall in published result की विवरण निम्न निम्नवत है।
देखिए, ये पहले वाले जो है रो में नंबर ऑफ पोस्ट लिखा हुआ है, कितने पोस्ट आए थे, और इसमें है candidate call for document verification, document verification के लिए कितने लोगों को बुलाया गया था, या total candidate present for document verification, कुछ लोग एब्सेंट भी हो जाते हैं तो इसलिए दिया हुआ है कि डीवी में कितने लोग प्रेजेंट थे। Number of published result, result कितने लोगों का दिया गया है और कितने लोगों का रिजल्ट जो है कि नहीं दिया गया है और क्यों नहीं दिया गया, ये भी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। घबराने की बात नहीं है। कुछ लोगों को लग रहा होगा कि आखिर जो सीट है 8244 आया था विशेष सर्वेक्षण नवी में, इसमें 8035 ही रिजल्ट क्यों दिया है, क्यों पब्लिश किया है। उसी प्रकार विशेष सर्वेक्षण लिपिक में भी है कि दो जो है रिजल्ट नहीं दिया गया है। विशेष सर्वेक्षण कानून में सभी का रिजल्ट दिया गया है एवं एएसओ में भी दो सीट का रिजल्ट नहीं दिया गया है। देख लीजिए। विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी में 355 सीट था, जिसके लिए 904 लोगों को डीवी के लिए बुलाया गया, जिसमें जो है प्रेजेंट जो हुए 832 अभ्यर्थी ही प्रेजेंट हुए और जो रिजल्ट पब्लिश किया गया है 353 का रिजल्ट पब्लिश किया गया है। दो लोग, दो सीट के लिए रिजल्ट पब्लिश नहीं किया गया है क्योंकि यह आरसीजी कोटे का था और आरसीजी में जो गर्ल्स थी वह इनको नहीं मिल पाया, इसलिए ये रिक्त रह गया। अब विशेष सर्वेक्षण कानून की बात कर लें तो सात सौ अंठावन यानी सेवन हंड्रेड फिफ्टी एट पोस्ट के लिए रिक्तियाँ मंगवाया गया था, जिसमें जो डीवी के लिए बुलाया गया एक हज़ार आठ सौ तैंतालीस लोगों को बुलाया गया। इसमें जो सेलेक्ट, इसमें जो उपस्थित हुए डीवी में एक हज़ार छः सौ संतानवे लोग उपस्थित हुए, कुछ लोग एब्सेंट भी रहे और रिजल्ट जो पब्लिश किया गया है पूरा सात सौ अंठावन पद थे और उतना ही रिजल्ट पब्लिश किया गया है। अब विशेष सर्वेक्षण लिपिक की बात कर लेते हैं। इसमें जो है 744 पोस्ट थे, अठारह सौ उनासी लोगों को बुलाया गया था, पंद्रह सौ उनचालीस लोग उपस्थित हुए, 742 लोग का इसमें जो है कि सिलेक्शन हुआ, रिजल्ट पब्लिश किया गया। दो लोग जो है इनको नहीं मिला, जो वीआई और डीडी कोटा से थे, ठीक है। उसके बाद विशेष सर्वेक्षण अमीन की बात कर ले, सबसे अधिक पद इसी में थे, थोड़ा इसमें विशेष तौर से बात करेंगे हम लोग। देखिए इसमें 8244 पद थे, जिसके लिए आठ अठारह हज़ार पाँच सौ बत्तीस लोगों को डीवी में बुलाया गया। इसमें उपस्थित कितने लोग हुए, 16,760 लोग उपस्थित हुए और जो रिजल्ट पब्लिश किया गया है 8035 लोगों को रिजल्ट पब्लिश किया गया है। 209 लोगों का रिजल्ट पब्लिश नहीं किया गया क्योंकि यह जो है रिजर्व, रिजर्व कोटा का था, आरसीजी कोटा का था। 209 लोग जो लड़कियां थी इनको नहीं मिला, इसलिए यह जो है खाली रह गया है। यहाँ स्पष्ट नीचे लिखा गया है, चलो पढ़ के बताते हैं। देखिए, विशेष सर्वेक्षण लिपिंग, लिपिक पद के लिए दिव्यांग कोटि की उपलब्ध कुल रिक्तियां के अनुसार डीवी हेतु प्रकाशित परीक्षाफल में डीवी उपरांत visual impaired and deaf and dumb दिव्यांगता कोटि के एक एक अर्थात कुल अब दो अभ्यर्थियों की उपलब्धता नहीं रहने के कारण अनरिजर्व कोटि के दो सीटों को ब्लॉक करते हुए परीक्षाफल प्रकाशित किया गया है। ठीक है, समझ में आया। विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी विशेष सर्वेक्षण अमीन के पद के लिए आरसीजी कोटि की उपलब्ध कुल रिक्तियों में पर्याप्त महिला अभ्यर्थी की उपलब्धता नहीं रहने के कारण आरसीजी कोटे में दो जो कि एएसओ के लिए, और 209 विशेष सर्वेक्षण अमीन के लिए यह जो है रिक्तियाँ रह गई, खाली रह गई, ठीक है। चलिए, ये जो है कि सभी पदों में कितने लोग आ, को बुलाया गया था डीवी के लिए, कितने लोग उपस्थित हुए और कितने लोग जो का रिजल्ट दिया गया है, ये सब कुछ इसमें एक्सप्लेन किया गया है। अब हम लोग कटअप की बात कर ले, सबसे ज़्यादा पोस्ट अमीन का था तो अमीन की बात कर लेते हैं कि कटअप कितना गया है, रैंक की बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए जनरल में जो गया है 2613 गया है, फीमेल जनरल का गया है 1215, ईडब्ल्यूएस का 872, फीमेल का जो गया है ईडब्ल्यूएस में 174 गया है कटऑफ। या रैंक की बात कर ले हैं, एसटी में 105 गया है, एसटी फीमेल थी ही नहीं, एससी में 1546 गया है, फीमेल का एससी में गया है 216 गया है कट ऑफ। रैंक की बात कर रहे हैं हम लोग, ईबीसी की बात कर ले 1871 गया है और ईबीसी फीमेल में गया है 456, बीसी में 1696 गया है, बीसी फीमेल में 693 गया है, डब्ल्यूबीसी में 1461 गया है, ठीक है, 1461 गया है, आरसीजी आरसीजी चौ सौ चौदह सौ इकसठ रैंक है, डीक्यू में चार सौ सैंतालीस है, ठीक है, जो विजुअल इम्पेयर्ड का है, डेफ एंड डम में चार सौ उनसठ है, लोकोमोटर में एक सौ तैंतीस और DQ mental disorder multiple disability के लिए 427 गया है, फ्रीडम फाइटर के लिए 48 गया है, ठीक है। ये रैंक रहा स्पेशल सर्वे अमीन का विभिन्न पदों का रैंक रहा। अब हम लोग बात कर लेते हैं लिपिक का, विशेष सर्वेक्षण लिपिक का क्या गया है रैंक का कटऑफ। देखिए जनरल में 231 तक सेलेक्ट सिलेक्शन हुआ है, फीमेल का जनरल में 122 तक सिलेक्शन हुआ है, ईडब्ल्यूएस में सतासी गया है, फीमेल ईडब्ल्यूएस में बावन गया है, एसटी में पाँच गया है, फीमेल एसटी में चार गया है, एससी में नब्बे गया है, फीमेल एससी में एक सौ बासठ गया है, ईबीसी में एक सौ उनचालीस गया है और फीमेल ईबीसी में एक सौ सॉरी नाइन्टी वन गया है। और बीसी की बात कर ले तो एक सौ इक्यासी गया है, फीमेल बीसी की बात कर ले तो 102 गया है और डब्ल्यूबीसी की बात कर ले जो आरसीजी 213 तक गया है, डीक्यू विजुअल इम्पेयर्ड में गया है उनचास, डेफ एंड डब में गया है एक सौ अड़तालीस, डीक्यू लोकोमोटर में नहीं था, डीक्यू चार सौ सैंतालीस गया है डिसऑर्डर में और जो फ्रीडम फाइटर के थे उनको उनका बीस तक गया है, ट्वेंटी तक गया है। तो ये कट ऑफ रहा है, लिपिक का कट ऑफ रहा है। हम लोग बात कर ले अब कानूनगो का बात कर ले, जनरल में दो सौ चौंसठ है, फीमेल जनरल में 107 है, ईडब्ल्यूएस में नवासी है, फीमेल ईडब्ल्यूएस में 18 है, एसटी में सात है, फीमेल एसटी में तीन है, एससी में 145 है, फीमेल एससी में तेरह गया है। वही ईबीसी की बात कर ले तो एक सौ सैंतासी गया है और फीमेल ईबीसी की बात कर ले छब्बीस गया है, बीसी में एक सौ बयालीस गया है, ठीक है, फीमेल बीसी की बात कर ले बयालीस गया है, डब्ल्यूबीसी में एक सौ चौदह गया है, डीक्यू की बात कर ले तो पैंतालीस है और डेफ डम डीक्यू की बात कर ले तो सिक्सटी सेवन कट ऑफ है।
डीक्यू की बात करें लोकोमोटर में सेवन है, मेंटल डिसऑर्डर में एक सौ इक्कीस है और female female sorry freedom fighter का थर्टीन गया है। तो ये कट ऑफ रहा किसका, तो ये कानूनों का कट ऑफ रहा है सभी कैटेगरी का। अब हम लोग लास्ट में बात करते हैं एएसओ का। एएसओ विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी, इसमें जो है अनरिजर्व का 125 है, ठीक है। उसके बाद फीमेल जनरल का चौंसठ है, फीमेल ई डब्ल्यू एस का सॉरी ई डब्ल्यू एस का 44 है, फीमेल ई डब्ल्यू एस का 14 है, एस टी का 4 है, फीमेल एस टी का 1 है, एस सी का 64 गया है, फीमेल एस सी का 15 गया है, ई बी सी का गया है 110, फीमेल ई बी सी का एक सॉरी 16 गया है। वही बी सी की बात कर ले तो 81 है, फीमेल बी सी की बात कर ले 39 है, आर सी जी में डब्ल्यू बी सी का गया है 87, विजुअल इम्पेयर डी क्यू का गया है चौबीस, डेफ एंड डम का गया है 42, लोकोमोटर का ग्यारह गया है, मेंटल डिसऑर्डर का गया है 56 और फ्रीडम फाइटर का 12 गया है। तो ये सारे पोस्ट का सारे कैटेगरी का कटऑफ रहा। सबसे पहले मैंने आपको बताया अमीन का, क्लर्क का, कानूनगो का और एएसओ का बताया। तो इस प्रकार से जो है इसका कट ऑफ रैंक रहा है और कितने लोग विभिन्न पोस्ट में सिलेक्टेड हुए हैं, ये भी चीज़ इसमें हमने आपको बताने का प्रयास किया है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं इसमें आपको कट ऑफ क्लियर हो गया होगा, कट ऑफ रैंक क्लियर हो गया होगा और किस पोस्ट में कितने लोग सिलेक्टेड हुए हैं वो भी क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलिए इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और एक बार और फिर से जो भी लोग सिलेक्ट हुए हैं सबको बधाई।